सास तो बस नाम से बदनाम है। दिल ज़ोरों से धड़क रहा था। कामनी नीचे नजरें झुकाकर बैठी हुई थी। सामने बैठी सूरज की माँ निर्मला जी बोली, हमें लड़की पसंद है सुधा जी, आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। बोलकर वे लोग जाने के लिए खड़े हो गए। कामनी की माँ सुधा जी ने हंसकर उन्हें विदा किया। उनके जाते ही कामिनी बोली, इतनी देर से साड़ी पहनकर बैठी हूँ मम्मी, इतनी गर्मी में क्या यार मम्मी, मुझे नहीं करनी शादी वादी। जब देखो कोई ना कोई लड़का और उसकी माँ को घर बुलाते रहते हो। आपको तो मुझे प्रदर्शनी में लगा देना चाहिए ताकि मुझे अच्छा पति मिल जाए। कहकर कामिनी साड़ी बदलने चली गई। कामिनी कपड़े बदलकर अपना नाइट ड्रेस पहनकर बैठ गई। सुधा जी कामिनी के पिता संजीव जी से बोली, मुझे सूरज और उसका परिवार बहुत अच्छा लगा, क्या कहते हो संजीव जी? संजीव जी बोले, सुधा मुझे भी घर परिवार और लड़का अच्छे लगे। अब कामिनी पर सब कुछ है, पहले छह लड़कों को रिजेक्ट कर चुकी है, बस इस बार हाँ कह दे। कामिनी, अच्छे रिश्ते बार बार नहीं मिलते, तुम अगर इसी तरह सभी रिश्तों को ना कहती रहो तो वे वक्त दूर नहीं कि तुम कुंवारी ही रह जाओगी। कामिनी बोली, आप लोग अच्छे से जानते हो मैंने क्यों इतने लड़के रिजेक्ट किए। आज भी आप लोग दीदी की हालत देख ही रहे हो। उनकी सास हर बात में टोक टोक करती है, अपनी मर्जी का उन्हें कुछ भी नहीं करने देती। दीदी को आप लोगों ने इतना पढ़ाया लिखाया मगर क्या फ़ायदा हुआ, दीदी का जॉब तक छुड़वा दिया गया। उनके ससुराल वालों ने और तो और दीदी को मायके भी आने के लिए उनकी इजाज़त मांगनी पड़ती है। नताशा दीदी की सास का ऐसा दुर्व्यवहार देखकर मुझे सास नाम के प्राणी से ही नफरत होने लगी है। कहीं मुझे भी दीदी जैसी सास मिल गई तो मेरा क्या होगा। दीदी तो सीधी हैं जो इतना एडजस्ट कर रही हैं, लेकिन आप लोग जानते ही हो मैं एडजस्ट नहीं कर पाऊंगी। सुधा जी बोली, हाँ तो ज़िंदगी भर यही सोचते रहना और शादी मत करना। एक उम्र के बाद ये जो रिश्ते आ रहे हैं वे भी नहीं आएंगे और बैठी रहना कुंवारी ज़िंदगी भर। अभी शादी की उम्र है इसीलिए सामने से इतने रिश्ते आ रहे हैं, एक बार उम्र ढल गई तो कोई घास भी नहीं डालेगा, कहकर सुधा जी रो पड़ी। माँ को रोता देख कामनी का दिल पिघल गया। वे बोली, मुझे भी सूरज और उसका परिवार अच्छा लगा माँ, मगर बस अब कुछ मत बोल, इस रिश्ते को हाँ कर दे। तेरी शादी देखने की बड़ी तमन्ना है दिल में, और कहीं उसे पहले मुझे कुछ हो गया तो, सुधा जी ने कहा। कामनी ने सुधा जी की बात काटते हुए कहा, मम्मी ऐसे अशुभ शब्द क्यों बोलती हो, मरे तुम्हारे दुश्मन। और कामनी ने माता पिता की खुशी के लिए इस रिश्ते को हाँ कर दी। सूरज और कामनी की फ़ोन पर ढेरों बातें होने लगीं। दोनों अब डेट पर भी साथ जाने लगे। सूरज तो कामनी को पसंद आ गया था, मगर सास के लिए उसका डर अभी ख़त्म नहीं हुआ था। एक दिन कामनी सूरज से बोली, सूरज मैं तुम्हारी माँ से मिलना चाहती हूँ, ताकि शादी से पहले मैं उन्हें भी समझ पाऊँ। सूरज बोला, कामिनी माँ तो सबकी एक जैसी होती हैं, मेरी माँ भी बिल्कुल तुम्हारी माँ जैसी ही हैं, हंसमुख और मिलनसार। माँ से मिलकर क्या बात करना चाहती हो? कामनी बोली, सूरज मैं तो बस यही जानना चाहती हूँ कि वे अपनी बहू के बारे में क्या अपेक्षा रखती हैं, ताकि कल के दिन मुझे उनके साथ सामंजस्य बैठने में आसानी हो, क्योंकि मुझे कल के दिन रहना तो उनके साथ ही है ना। सूरज ने कामिनी को अपनी माँ का नंबर दे दिया और बोला, ये लो मम्मी का मोबाइल नंबर और तुम उनसे किसी भी वक्त बात कर सकती हो। कामिनी ने जब घर आकर अपनी माँ सुधा को बताया कि वे अपनी सासू माँ से मिलकर शादी से पहले ही सारी बातें क्लियर कर देगी, ताकि उसकी हालत शादी के बाद उसकी नताशा दीदी जैसी ना हो। ये सुनते ही सुधा जी भड़कते हुए बोली, ये लड़की मुझे कहीं का नहीं छोड़ेगी। जैसे तैसे बड़ी मुश्किलों के बाद इसे एक लड़का पसंद आया है, इतना अच्छा रिश्ता अपने ही हाथों से खोने चली है। भला कोई लड़की शादी के पहले अपने ही सासू माँ से सवाल करे।
तो क्या सासू माँ ऐसा रिश्ता बरकरार रखना चाहेंगी? निर्मला जी हमारे बारे में क्या सोचेंगी कि क्या यही संस्कार दिए हैं हमने अपनी बेटी को? शादी से पहले अगर कोई लड़की अपनी सास से अपनी आज़ादी के बारे में सवाल पूछे तो कौन सास उस बहू को स्वीकार करना चाहेगी? कामिनी फिर भी अपनी बात पर अटल रही और उसने अपनी बड़ी बहन नताशा को फ़ोन करके सब बताया। नताशा फ़ोन रखकर अपने अतीत के गलियारों में खो गई। नताशा और धीरज का जब रिश्ता तय हुआ, कितनी खुश थी नताशा। नताशा शादी के पहले जॉब करती थी। उसने जब धीरज से कहा था कि वे शादी के बाद भी इसी तरह जॉब करती रहेगी तो धीरज ने भी उसे सत्यवाना देते हुए कहा था कि उसके घर में बहुओं को जॉब करने की छूट तो नहीं है, मगर वे अपनी माँ को मना लेगा। शादी के बाद नताशा की सास कावेरी जी ने सबसे पहली चीज़ नताशा की छुड़वाई, वे थी उसकी नौकरी। धीरज की भी अपनी माँ के आगे एक ना चली। कावेरी जी बोली, हमारे घर की बहुएं नौकरी नहीं करती और यदि तुम नौकरी पर जाने लगी तो घर का काम कौन करेगा? हमारा परिवार भी नामी परिवारों में से एक है और अगर यहाँ की बहुएं नौकरी करने लगी तो हमारी इज्जत खाक में मिल जाएगी। नताशा को घर में पूरे दिन साड़ी में रहना पड़ता था क्योंकि कावेरी जी को बहू का सलवार सूट पहनना गवारा नहीं था। पूरे दिन नताशा साड़ी में रहती, भले ही बाहर कितनी गर्मी का मौसम ही क्यों ना हो। उसे बहुत बार मन करता कि वे कर्टन के सलवार सूट पहने ताकि गर्मी में उसे रसोई में काम करने में दिक्कत ना आए, मगर सासू माँ के सामने जब भी वे कुछ बोलने जाती, सासू माँ उसे चुप करा देती और कहती, बहू अचानक से कोई मेहमान आ गया और वे तुम्हें सलवार सूट में देखेगा तो हमारी नाक कट जाएगी। एक एक करके नताशा की सारी इच्छाएँ सासू माँ के अरमानों तले दबकर रह गईं। कावेरी जी नताशा के सुबह छः बजे उठने पर भी गुस्सा हो जाती थी और कहती थी, बहू सुबह पाँच बजे उठ जाया करो और फिर नहा धोकर रसोई संभाला करो। तुम्हारे देर से उठने की वजह से सारे कामों को।
देरी हो जाती है। वैसे भी छः बजे उठकर भी सारा काम नताशा को अकेले ही करना होता था। फिर भी पता नहीं कावेरी जी को नताशा के छः बजे उठने में क्या दिक्कत थी। कावेरी जी नताशा के मायके वालों से भी हमेशा चिढ़ी हुई रहती, जिस वजह से नताशा के घर उसके मायके वालों का आना ना के बराबर हो गया था। कामिनी को अपनी दीदी नताशा की सास पर बड़ा गुस्सा आता और वे कहती, दीदी आप अपनी सास को कुछ कहती क्यों नहीं? उन्होंने आप पर कुछ ज़्यादा ही रोक टोक लगा कर रखी है। क्या बहुओं की अपनी कोई ज़िंदगी नहीं होती? इस तरह तो जेल में कैदी को भी नहीं रखा जाता होगा जिस तरह आपकी सास आपको रखती है। नताशा कहती, कामिनी मैंने साम दाम दंड भेद सब कुछ ट्राई करके देख लिया, मगर मेरी सासू माँ टस से मस नहीं होती। उन्हें बहू की भावनाओं की कोई कद्र ही नहीं है। यही सब सहते सहते एक दिन वे दिन भी आ गया जब नताशा ने घर वालों को अपने प्रेग्नेंट होने की खुशखबरी दी। फिर भी कावेरी जी ने नताशा की इन दिनों में भी कोई फिक्र नहीं की। नताशा जैसे पहले काम करती थी वैसे ही इन दिनों में भी काम करती रही। नताशा, ओ नताशा, तुमने अब तक चाय नहीं बनाई। कावेरी जी की आवाज़ से नताशा की तंद्री टूटी और वे चाय बनाने रसोई में चली गई। चाय बनाकर नताशा कावेरी जी से बोली, मुझे आज मार्केट जल्दी जाना है मम्मी जी, क्योंकि आज मार्केट में बहुत सारे काम हैं। प्रेस वाले भैया की दुकान पर जाकर हिसाब भी करना है, दूध और फल वाले भैया को भी महीने के पैसे देने हैं और मेरी साड़ी जो फॉल लगवाने दी है वे भी मार्केट से लानी है। मुझे आने में ज़रा देर हो जाएगी, इसीलिए मुन्नू को भी साथ ले जाती हूँ, वरना यहाँ वे आपको परेशान करेगा। कावेरी जी ने भी हामी भर दी। नताशा ने जल्दी से ऑटो लिया और अपनी माँ के घर गई। अपने मायके जाकर वे अपनी माँ सुधा जी से बोली, मम्मी कामिनी को अपनी सास से बात करने दो, वरना कल के दिन कहीं उसके भी हाल मेरे जैसे ना हो जाएं। धीरज ने मुझसे शादी से पहले यही कहा था कि वे शादी के बाद सब संभाल लेगा, मुझे मेरी इच्छाओं को नहीं मारना पड़ेगा, मगर उसके विपरीत मेरी साथ सब कुछ उल्टा हुआ। कामिनी वैसे भी मेरी ये हालत देखकर डरी हुई है। अब मैं नहीं चाहती कि मेरी बहन का भी हाल शादी के बाद मेरे जैसा हो।
सुधा ने भी बड़ी बहन की बात मान ली और बोली, शायद मैं ही गलत कर रही थी। शादी के बाद कोई रिश्ता बोझ बन जाए उससे पहले ही उस रिश्ते को मुक्त कर देना चाहिए, वरना वे बोझ पूरी उम्र ढोना पड़ता है। कामिनी नताशा के गले लगकर बोली, दीदी आप भी इतने सालों से अपने परिवार वालों के हिसाब से चलती आई हैं, अब अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अपनी खुशियों की चाबी अपने हाथ में ही होती है। नताशा को कामिनी की बात बिल्कुल सही लगी और वे बोली, आज तू अपने खुशियों की चाबी ढूंढ कामिनी, फिर मैं भी अपनी खुशियों की चाबी ढूंढ लूँगी। कामिनी की बातों से नताशा को भी हौसला मिला था। कामिनी ने अपनी सास निर्मला जी को फ़ोन किया और बोली, मम्मी जी मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। निर्मला जी ने कामिनी को अपने घर बुला लिया और बोली, बहू तुम शादी से पहले भी अपने ससुराल आ सकती हो, इसीलिए यहीं चली आओ। कामिनी अपने होने वाले ससुराल पहुंची तो निर्मला जी ने उसे प्यार से अपने पास सोफे पर बैठा लिया और बोली, कहो बहू क्या कहना चाहती हो? कामिनी बोली, मम्मी जी मैं तो सिर्फ यही जानना चाहती थी कि शादी के बाद आपकी मुझसे क्या अपेक्षाएं हैं। निर्मला जी बोली, बहू मैं उन सासों में से नहीं हूँ जो बहुओं को नौकरानी समझती हैं। मैं तो अपनी बहू के साथ दोस्ताना व्यवहार रखना चाहती हूँ ताकि मेरी बहू को कभी उसके मायके की याद ना आए। मैं चाहती हूँ कि तुम जिस तरह अपने मायके में कपड़े पहनती हो उसी तरह तुम अपने ससुराल में भी पहनो। मैं नहीं कहूँगी कि तुम हमेशा साड़ी पहनकर रखो, हाँ मगर जब मेहमान आए तब तुम सलवार सूट पहनो। तुम अपनी नौकरी भी बरकरार रखो, मेरे बेटे से कदम से कदम मिलाकर चलो, हाँ मगर बड़ों की इज्जत करना कभी मत भूलो। मैं नहीं कहूँगी कि तुम सुबह छः बजे उठकर रसोई संभालो, हाँ मगर अपने काम के प्रति सजग रहो। बस बहू से मेरी यही अपेक्षाएं हैं। कामिनी को अपनी सास निर्मला जी की बातें बहुत पसंद आईं और वे उनका आशीर्वाद लेते हुए बोली, मम्मी जी आपने मेरे दिल का बोझ हल्का कर दिया।
अब मैं खुशी से वापस घर जा पाऊंगी। निर्मला जी बहू के सर पर हाथ रखते हुए बोली, और हाँ बहू, मुझे बीच बीच में घुमाना और मूवी दिखाना मत भूलना। और दोनों सास बहू हंस पड़ी। कामनी ने घर आकर जब अपनी माँ और बहन को ये सारी बातें बताई तो उन्हें भी बड़ी खुशी हुई। थोड़े महीनों में कामिनी ससुराल में बहू बनकर आ गई। दिल में डर, हाथों में कपन लिए कामिनी पहले दिन रसोई में पहुंची और निर्मला जी से बोली, मम्मी जी मैं चाय बना देती हूँ। निर्मला जी बोली, बिल्कुल नहीं। कामिनी का दिल डर के मारे थम सा गया। उतने में निर्मला जी बोली, आज मेरी बहू का पहला दिन है रसोई में, आटे का सीरा बना दो बोलकर मुस्कुरा दी। मैं तुम्हारी मदद करूंगी सीरा बनाने में, तुम बिल्कुल चिंता मत करना। ये सुनकर कामिनी की जान में जान आई। दो दिन बाद निर्मला जी ने कामिनी से कहा, तुम अपनी मर्जी के कपड़े पहना करो बहू। कामिनी खुश हो गई। धीरे धीरे वे ससुराल में रचने बसने लगी। रोज जॉब पर से थककर आती तब सासू माँ के हाथों का बना खाकर उसका दिल खुश हो जाता और वे समझ चुकी थी कि सब सासें एक जैसी नहीं होती। सूरज जैसा पति और निर्मला जी जैसी सास किस्मत से मिलते हैं। फोन पर कामिनी ने अपनी माँ से कहा। सुधा जी को भी मन में यही चिंता थी कि पहली बेटी नताशा तो अपनी ज़िंदगी में सुखी नहीं है, कम से कम दूसरी बेटी तो खुश रहे। कामिनी की दीदी नताशा भी कामिनी को खुश देखकर बहुत खुश थी। कामिनी के मायके में गणपति को घर लाने का सत्यनारायण की पूजा रखी गई थी, जिसमें कामिनी और नताशा के ससुराल वाले भी आए थे। नताशा की सास वहां भी मुंह चढ़ाए बैठी थी और कामिनी की सास उत्साहित पूर्वक कामिनी के मायके वालों का काम में हाथ बटा रही थी। दोनों की सासों में जमीन आसमान का फर्क था। कामिनी को अपनी सास पर गर्व था और वही नताशा को अपनी सास पर अफसोस। नताशा घर जाकर धीरज से बोली, मुन्ना अब बड़ा हो गया है, मैं वापस नौकरी करना चाहती हूँ। इस बार धीरज ने नताशा का साथ दिया और अपनी माँ कावेरी जी की इच्छा के विपरीत जाकर नताशा को नौकरी करने की इजाज़त दी। मुन्ने के लिए एक मेड रख दी जो सास कावेरी जी की नज़रों के सामने मुन्ने को पूरे दिन संभालती। नताशा ने भी अपनी खुशियों की चाबी ढूंढना शुरू कर दिया था।
दोस्तों, आज भी बहुत से घरों में आपको यही देखने मिल जाएगा, हर सास एक सी नहीं होती। ज़रूरी नहीं कि किसी एक की सास अपनी बहू के साथ दुर्व्यवहार करती है तो दूसरी भी यही करे। सास तो बस नाम से बदनाम है। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोगों को हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। आप लोगों की इस कहानी को लेकर क्या राय है हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल wani voice को।